नमस्कार, मैं हूं साहेब अली और आप देख रहे हैं LiveCities dot in. RLSP के चीफ और केंद्रीय मंत्री Upendra Kushwaha का अगला कदम क्या होगा, ये किसी के कयास लगाने के बस में अब नहीं रहा, क्योंकि Upendra Kushwaha ने दिल्ली में मीडिया से बातचीत में साफ-साफ कहा कि वो आगे अब कोई फैसला ले सकते हैं। इसके साथ ही साथ जब वो दिल्ली से पटना पहुंचे तो एयरपोर्ट पर मीडिया कर्मियों के बीच Upendra Kushwaha ने ये साफ कर दिया कि पीएम नरेंद्र मोदी से उनको मिलने का समय नहीं मिला। इसके बाद अब 4, 5 और 6 तारीख को वाल्मीकि नगर और मोतिहारी में होने वाले आरएलएसपी के बैठक में कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। इस बीच जो सूत्रों से खबर निकल करके आ रही है उसके मुताबिक Upendra Kushwaha संसद के शीतकालीन सत्र से पहले केंद्रीय मंत्री का पद जो है उसको छोड़ सकते हैं। बिहार एनडीए में आगामी लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सीट शेयरिंग को लेकर मचे घमासान के बीच संसद के शीतकालीन सत्र से पहले केंद्रीय मंत्री और रालोसपा के अध्यक्ष Upendra Kushwaha मंत्री पद से इस्तीफा दे सकते हैं, ऐसा सूत्र बता रहे हैं। सूत्रों के अनुसार मंत्री पद पर इस्तीफा देने से पहले कुशवाहा 6 दिसंबर को मोतिहारी में एनडीए छोड़ने का ऐलान करेंगे। ये सारे खबरें जो आ रही हैं वो सोर्सेस के मुताबिक मिल रही हैं। संसद का शीतकालीन सत्र 11 दिसंबर से शुरू हो रहा है। इससे पहले Upendra Kushwaha शुक्रवार देर शाम दिल्ली से पटना लौटे। पटना एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत की। बातचीत में उन्होंने कहा कि यह दुर्भाग्य की बात है कि एनडीए में मेरी उपेक्षा हो रही है। आने वाले दिनों में एनडीए के साथ बने रहने के सवाल पर उन्होंने कहा कि इस बात का फैसला पार्टी के कार्यकर्ता लेंगे। कुशवाहा ने बिहार में सुशासन पर भी सवाल उठाया। राज्य की बिगड़ती कानून व्यवस्था से लेकर कहा कि आखिर नीतीश कुमार कब तक हमारे कार्यकर्ताओं की बलि लेते रहेंगे। आपको बता दें कि कुशवाहा ने कोई भी फैसला लेने से पहले पीएम नरेंद्र मोदी से मिलने की इच्छा जताई थी, लेकिन उनसे मुलाकात का समय नहीं मिल पाया। इस बीच पीएम मोदी अर्जेंटीना के दौरे पर चले गए हैं। वो 2 दिसंबर को वापस लौटेंगे। बताया जा रहा है कि 4-5 दिसंबर को वाल्मीकि नगर में होने वाले आरएलएसपी के चिंतन शिविर में एनडीए से अलग होने पर मंथन होगा। इसके बाद 6 दिसंबर को मोतिहारी में होने वाले खुले अधिवेशन में वो एनडीए से अलग होने का ऐलान कर सकते हैं। जाहिर है कि Upendra Kushwaha के बयान से ये जरूर लग रहा है कि अब वो एनडीए के साथ ज्यादा दिनों तक नहीं है। माना यह जा रहा है कि Upendra Kushwaha एनडीए छोड़ेंगे और उनके बयान से भी ये जरूर साबित हो रहा है कि Upendra Kushwaha ने पूरा मन बना लिया है। उन्होंने पहले भी कहा था कि सम्मानजनक समझौता होना चाहिए। इसके साथ ही साथ उन्होंने नवंबर आखिर तक का समय बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व को दिया था, लेकिन वो अल्टीमेटम को नकार दिया गया बीजेपी की तरफ से, क्योंकि भूपेंद्र यादव जो कि बीजेपी के बिहार प्रभारी हैं, उन्होंने पटना में बैठक के बाद मीडिया से बातचीत में साफ-साफ कहा था कि उपेंद्र कुशवाहा का कोई अल्टीमेटम हमें नहीं मिला है और उपेंद्र कुशवाहा ने भी हमसे कोई अपनी समस्या शेयर नहीं की है। लेकिन उपेंद्र कुशवाहा पहले से ही कहते आ रहे हैं कि वो दिल्ली गए, अमित शाह जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं बीजेपी के, उनसे मुलाकात के लिए, उनसे मुलाकात तो नहीं हो सकी, लेकिन भूपेंद्र यादव से उनकी मुलाकात हुई। मुलाकात में उन्होंने एनडीए में जो कुछ चल रहा है, जो आरएलएसपी चाह रही है, उसके बारे में उनसे बातें की। इसके साथ ही साथ सीट शेयरिंग को लेकर के भी उन्होंने अपनी समस्या उप-, भूपेंद्र यादव को बताई थी, लेकिन भूपेंद्र यादव ने कहा कि उपेंद्र कुशवाहा ने ऐसी कोई समस्या नहीं बताई है। अब पीएम मोदी से भी नहीं मुलाकात हो सकेगी उपेंद्र कुशवाहा की, तो देखने वाली बात होगी कि आने वाले दिनों में किस तरह से राजनीति करवट लेती है। आप LiveCities के साथ बने रहिए, हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट दे रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, उसको सब्सक्राइब करिए। इसके साथ ही साथ हमारे Facebook पेज को भी जरूर लाइक करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें।